एक टीचर जो 40's में थे उनका अपने स्टूडेंट के साथ अफेर हो जाता है प्रॉलम तब आया जब यह बाद लोगों को पता चलने लगके अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे मुवी Carried Away यह 1996 के एक ड्रामा हॉलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियोच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब भी नग्स दरीगे एक्स्वेशन स्टार्ट करते हैं हमारे मुवी का मेन क्यारेटर जिसका नामे जोसेफ इसे बचपन में पेर में चोट लग गई थी इस वज़े से लंगडा कर चलता है अब उसके एज 46-47 है वो अभी अपनी मदर के साथ रहता है क्योंकि उसकी तबियत बहुत ही खराब रहती है नेकसिन में हम देखते हैं कि जोसेफ एक टीचर है और टाउन के स्कूल में पढ़ाते थे अभी अभी उन्हें पता चला था कि सेमिस्टर खतम हो जाने के बाद टाउन की स्कूल बंध हो जाने वाली है अब सारे बच्चों को एजुकेशन के लिए 50 किलोमेटर ड्राइव करना पड़ेगा आज स्कूल में और एक नियू स्कूल ने जाइन किया जिसका नाम था कैथरिन कैथरिन एक बहुत ही ब्यूटिफुल से लड़की थी और सब लोग उसे ही देखते रहे गए जोसेफ के एक गल्फेंट थी जो उसी के स्कूल में काम करती थी इसका नाम था रोजली रात में हम रोजली के घर पर उसे डिनर करता हो देख सकते हैं रोजली का बेटा है जोसेफ का स्टूडेंट है ये दोनों बात कर रहे थे कि अब स्कूल बन होने वाला है तो उने सीटी में जॉब मिल सकता है पर ये ओफर एकसेप्ट करने के लिए रोजली रेडी नहीं थी इतना जादा हो ट्रैवल नहीं कर सकती जोसेफ को भी पता नहीं था कि अब वो नेक्स्ट क्या करेगा रोजली ने कहा कि मेरे फार्म पर तुम फार्मिंग कर सकते हो पर जोसेफ को इतना अच्छा नहीं लगता ये दोनों छे साल से एक साथ हैं तो रोजली वरी करती है क्या जोसेफ सचमुझ में उससे शादी करेगा जोसेफ कहता है कि प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाना वो उसे प्यार तो बहुत करता है पर कमिट्मेंट से डरता है अगली दिन हम रोजली के बेटे जिसका नाम है रोबर्ट इसको कैथरीन के साथ बात करता है देख सकते हैं कैथरीन उसे पुछते हैं कि जोसेफ तुमारे फादर है रोबर्ट ने कहा कि सिर्फ मेरी मदर और उनमें चक्कर चल रहा है स्कूल खतम हो जाने के बात कैथरीन अपने फादर के साथ जोसेफ के यहाँ पर आई कैथरीन इतने जल्दी अपने होश को छोड़ने के लिए रेडी नहीं थी थोड़ा टाइम वो उसे राइड करना चाती थी उसके फादर को जड़ा लेट हो रहा था तो जोसेफ कहता है मैं उसे घर छोड़ दूँगा आप वरी मत कीजिए फादर के जाने की बात कैथरीन जोसेफ से पूछती है कि आगर मैं यहाँ पर रोज आई तो क्या आपको कोई प्रॉब्ल्म है जोसेफ कहता है कि दुम जब चाहो तब आ सकती हो कैथरीन ने कहा कि आप बहुत अच्छे टीचर हो जोसेफ ने कहा कि मेरा लास्ट येर है इसके बाद मैं टीचिंग नहीं करूँगा कैथरिन बुछती है कि आप दुसरा क्या करोगे जोसेफ को इसका आंसर पता नहीं था जोसेफ के एक होबी भी थी हंटिंग करना एक दिन हंटिंग करकर वो वापस आया उसके मदर को देखने के लिए डॉक्टर आय हुए थे मदर को कैंसर है तो उसके बाद जादा टाइम अब बचा नहीं है जोसेफ ने अगर अपनी मदर की फिर से टीटमेंट करवाई तो सिर्फ दो-तीन मेहने और जिन्दा रहेगी मदर को इतनी जादा तकलिफ हो नहीं देना चाहता अगली दिन स्कूल में बढ़ा कर जोसेफ जब घर पर आया तो कैथरीन वहाँ सोई हुई थी उसे बात करती है इस जगा के बारे में पूछने लगती है जोसेफ जब आंसर कर रहा था तो कैथरीन अपने कपड़े निकालने लग गए ये बात उसे बहुत ही गलत लगी और वो यहाँ से चला जाता है जरा आगे जाकर उसने अपना माइंड चेंज कर लिया उसने वापस आकर कहा हमें अफेर करना चाहिए इसके बाद ये दोनों intimate हो गए जोसेफ कैथरीन से बुछता है कि मेरे पहले तुमारे और भी boyfriends थे कैथरीन ने कहा कि of course थे पर तुम मुझे based लगे अगली दिन जब जोसेफ रोजली के साथ था तो इसी situation के बारे में सोच रहा था रोजली बुछती है कि क्या हुआ तो जोसेफ कहता है मैं पूरी लाइफ तुमारे प्यार में रहा हूँ रोजली कोई बाद अच्छी लगती है आज आज सीटी के स्कूल के साथ इनकी meeting थी इस meeting में डिसकस हो रहा था कि जिन teacher के बास proper education है वो जाकर सीटी में पढ़ा सकते है जोसेफ के पास कोई भी degree नहीं पर बहुत सालों से वो पढ़ा रहा था उसके पास experience है फिर भी ये बात जादा matter नहीं करती है वो उसे job नहीं देते तो जोसेफ भी उन्हें गालिया देकर वहां से निकल आया राद में रोसली ने जोसेफ से पुछा कि अब टाइम आ चुका है तो मैं मुसे शादी कर लेनी चाहिए जोसेफ ने कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ खुश करना चाहता हूँ रोसली कहता है कि तुम्हारे एक सजबंड से जादा खुश हो रोसली इसे आंसर नहीं करती इस बात से दोनों बहुत अपसेट हो गए थे अगली दिन जोसेफ की मदर को देखने के लिए फिर से डॉक्टर आये हुए थे तो जोसेफ से कहते है कि कैथरीन के फादर भी एक बहुत अच्छे हंटर है वो गए रही थे कि उन्होंने वुल्फ देखा जाते जाते डॉक्टर अपनी गण जोसेफ को देखर जाते है अब वो ओल्ड हो चुके थे तो जोसेफ को हंट करने के लिए काम आईगी अगली दिन स्कूल से वापस आते वक्ट जोसेफ ने उसी वुल्फ को नोटिस किया वो जब घर पर आया तो कैथरीन उसका अल्रेड़ी वेट कर रही थी तो वो अमेशा उसके पास आ जाती और यह अपना अफेर कंटिन्यू करते मदर जोसेफ के लिए वरी करती थी पर जोसेफ ने कहा कि मैं ठीक हूँ आजकल वो बहुत ही खुश था पर फिर भी मदर ने आकर उसे बात कि वो कहती है रोजली मेरे पास आई थी उसने मुसे बात कि कहा तुम उसे शादी नहीं कर रहे है जोसेफ कहता है कि मेरा अब जॉप नहीं रहेंगा उसे प्रोवाइट कैसे कर सकता हो उसके साथ शादी कैसे कर सकता हो मदर कहती कि तुम ऐसा कुछ भी मत सोचो मेरे घुजर जाने के बाद तुम हाउस सेल कर सकते हो रोजली की लैंड है जहाँपर तुम फार्मिंग कर सकते हो जोसेफ के पास एक बड़ा सा कॉइन का पॉट भी था जिसमें बहुत सारे पैसे थे तो मदर कहती है अगर तुम उन्हें सेल करतो तो एक अच्छा हनीमून भी अफोर्ड कर पाओगे अपनी लाइफ को तुम बेटर बनाओ जोसेफ को भी बात अच्छी लगती है नेकसिन में जोसेफ सब को पोईटरी करना सिखा रहा था इसमें कैथरिन को उसने एक पेंटिंग को डिस्क्राइब करने के लिए कहा उसे कहती है कि किसी चीज़ को फिल करने के लिए आप उसे experience करो ऐसा ज़रूर ही नहीं होता यह जब सब वो बता रही थी तो रोजली यहाँ पर आकर जाती है जोसेफ इसे ज़रा ओकोर्ड हुआ था सब लोग अपनी पोईटरी सबमीट करते तो कैथरिन ने अपनी पोईटरी में लिखा था कि अभी के अभी मुझसे मिलो स्कूल से घरा आते वक्त वो जोसेफ की गाड़ी में ही आई जोसेफ उस पर गुसा था कहता है स्कूल में मेरे साथ फ्लर्ट मत किया करो जब कैथरिन ने उसे इतना अरजंड ली बुलाया तो डर गया था ये शायद कैथरिन प्रिगनन्ट है कैथरिन गहती के ऐसा कुछ भी नहीं है पर जोसेफ फिर भी डर रहा था तो उसे चिडाने के लिए उसने हा कह दिया गाड़ी रोक कर जोसेफ बाहर आ किया वो असने लगकी और गहती है कि ये सिर्फ एक मजाग था जोसेफ गुसे में कहता है अब मैं तुम्हारे पास कभी भी नहीं आऊंगा कैथरिन वैसे ही रोड पर उसे रीजाने लगके घर आकर ये दोनों इंटिमेट हो जाते है एक दिन सुबा सुबा जोसेफ किया कैथरिन के फादर आए वो गहते हैं मैंने सुना तुम भी एक हंटर हो क्योना हम दोनों हंट करने के लिए जाए हंट पर आने के बाद कैथरिन के फादर ने जोसेफ से का जब मुझे जरूरत होती है मैं उतना ही हंड करता हूँ फादर कहते कि मुझे एक दिन लगा था कि मैंने कायोटी देखा वो बहुत ही इंट्रस्टिंग एनिमल होते है वो हमेशा उनके जरूरत से जादा हंड करते है अगर हम उनकी हंटिंग करे तो डिजर करते है यहां इस scene का कायोटी का reference डिरेक्ली जोसेफ के साथ है कैतरिन के father ने और कहा क्यो एनिमल एक कुट्टे की तरह ही है यह सारी बाते जोसेफ भी महसूस कर रहा था वो डरता है कि अगर कैतरिन के father को इसके बारे में पता चला तो उसका क्या हाल करेंगे आज कल अब जोसेफ की मदर की हालत और भी ज़रा खराब होने लग गई थी जोसेफ ने नोटिस किया था कि कैथरिन और रॉबर्ट एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड्स बन गए कैथरिन ने जोसेफ से पुछा क्या तुम रोजली के साथ शादी करने वाले हो जोसेफ कहता है कि हमारे बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए तो कैथरिन ने बात उसे प्रॉमिस करती है यह जब intimate हुए तो ने एक साथ डॉक्टर ने देख लिया फिर डॉक्टर के साथ जोसेफ बात करता है डॉक्टर ने उसे कहा कि तुमने जो भी किया यह बहुत ही ज़्यादा स्टूपीड है इससे तुमें कुछ भी नहीं मिलेगा जोसेफ कहता है कि मुझे मज़े आ रहे थे उसने अपने पूरी लाइफ में इस तरीके से कोई भी रिस्क नहीं लिया था और अब उसे मज़ा आने लग गया था वो जो भी कर रहा है इस बात को regret नहीं करता एक दिन जोसेफ और रोजली चब कैफे में आए तब वहाँ पर कैफेरिन और रोबर्ड भी खेल रहे थे इन दोनों को साथ देखकर कैफेरिन रोजली के पास आई और कहती है आपका वेटा बहुत ही स्मार्ट है पर आज के लोग ज़रा डिप्रेस रहता है जोसेफ और तुम शादी करने वाली हो ये बात उसे अच्छी नहीं लगती जोसेफ ने कैफेरिन से कहा कि तुम इसके बारे में जादा वरी मत करो हमारा हम देख लेंगे इसके बात जब जोसेफ रोजली को उसके घर पर छोड़ने के लाया तो रोजली उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी पर जोसेफ उसे मना कर देता है जोसेफ ने उसे यही कार में इंटिमेट होने के लिए कहा पर जोसेफ इस बात से मना करती है तो जोसेफ ज़रा गुसे में घर पर चला गया रागत में जोसेफ के साथ उसकी मदर बात करती है कहती है तो यह सब कर क्या रहे हो मदर को कैथरिन और जोसेफ के बारे में पता था जोसेफ कहता है कभी-कभी बुरी चीज़े करना भी बहुत फ़न होता है मदर भी फिर इस बात को ज़्यादा सीरिसली लेती नहीं आज रात बहुत बारिश हुए जोसेफ डारेक्ली रोजली के पास बहुच गया उसे अपनी सारी फ्रस्टेशन बता देता है वो गयता है हम दोनों की रिलेशन्शिप में पैशन ही नहीं है जो भी चीज़े हम करते हो बहुत ही ज़ादा बोरिंग है मैं तुमारे साथ अलग-अलग प्लेसेज घुमना चाहता हूँ जैसे तुम अपने एक सजबन के साथ थी उसी तरीके से मज़े करना चाहता हूँ उनकी बोरिंग रिलेशन्शिप से तंग आ गया था एक्ट्वल में जोसेफ जब अठरा साल का था तब से रोजली से प्यार करता है पर रोजली जोसेफ के फ्रेंड के साथ थी उसी के साथ उसने शादी की थी उसका हाजबन फिर वार में चला किया और उसकी डेथ हो गए जोसेफ अपनी पूरी लाइफ रोजली को अपने फ्रेंड के साथ देखता आ रहा था वो हमेशा उनसे जेलस होता अब जब रोजली उसके साथ थी तो हमेशा एक लाइफ जो उसके साथ उसने इमेजिन की थी यह वो जीना जाता था यह सारी बाते रोजली को बताने के बाद तोनों इंटिमेट हो जाते हैं आज रात ही जोसेफ की मदर की डेथ होगे फ्यूनरल पर कैथरीन भी आई हुई थी सारे लोगों ने जो भी लेटर्स लिए थे इन्हें रोजली आंसर कर रही थी इसमें उसने कैथरीन का लेटर पड़ा इससे उसे पता चल गया कि जोसेफ और कैथरीन में अफेर है वो बहुत ज्यादा गुस्टा हो जाती है उसने जोसेफ से कहा मैंने मेरी पूरी लाइफ तुमें दे दी ओर तुमने ये क्या किया जोसेफ कहता है कि तुम्हारी वज़े से मेरे بہت सारे साल बरबाद हो गए थे मेरे यंग यर्स मुझे फिर से जीने थे इस बात पर और भी जादा अपसेड होकर वो चली गई रात में कैथरिन जोसेफ से मिलने के लिए आती है उसने कहा कि तुम मुसे शादी कर लो पर जोसेफ उसे मना कर देता है उसने कहा कि मैं रोजली से ही प्यार करता हू कैतरिन ने कहा कि तुम्हें इसके लिए भूगत ना पड़ेगा फिर जोसेफ रोजली को मनाने के लिए उसके घर पर गया वो कहता कि मैं सिर्फ तुम्हारे पास रहना चाहता हू तुम मुझे कैसा भी टीट करो मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा वो रात बर यही काउच पर सो जाता है अगली दिन जोसेफ के फ्रेंड डॉक्टर रोजली को समझाने के लिए आए उन्होंने कहा कि लड़की बहुत याजीव है जोसेफ ने भी गल्दी कर दी वो तुम्हें उसे माफ कर देना चाहिए रोजली बहुत रोती है पर अब तक उसने जोसेफ को माफ नहीं किया रोजली का बेटा हमेशा चाता था कि रोजली और जोसेफ का ब्रेक अप हो जाए तो खुश था वो स्कूल में जोसेफ से बुचता है कि मेरे फादर कैसे थे वो हमें छोड़ कर क्यों किया उन्हें तो गवर्मेंट ने आर्मी जोईन करने के लिए कंपल सरी भी नहीं किया था जोसेफ कहता है तुम्हारे फादर मुझसे हर काम में बेटर थे वो मेरे सबसे अच्छे बेस फ्रेंड थे पर इस टाउन से हो तंग आ गए थे इसी वज़े से यहां से हो चले के जाते जाते रोबर्ट जोसेफ से कहकर जाता है कि आज रात तुम्हारे पास कैथरिन के फादर आने वाले है ये बात सुनकर जोसेफ बहुत ही ज़दा डर गया उसने अपनी गन में गर निकाली और घर में चुप जाता है कैथरिन के फादर आने के बाद उससे कहते है तुम यहां कर कह रहे हो मैं सिर्फ तुम से बात करना चाहता हूँ फादर ने कहा कि कैथरिन ने सीटी में भी यही सारी चीज़े की थी इसी वज़े से हम उसे यहां लेकर आये थे कैथरिन कह रही थी तुम उसे शादी करने वाले हो वो जोसेफ कहता है कि मुँँ उसे शादी नहीं करने वाला वो एक अच्छे लड़के को डिजर्व करती है कैथरिन के फादर ने कहा कि उसने तुमें भी फसाय हुआ है यह बात अब तक तुमने रियलाइज नहीं की यह सब कहकर वो यहां से चले गए रात में कैथरिन जोसेफ से मिलने के लाई वो गहते कि तुम मुँँ उसे शादी क्यों नहीं करते जोसेफ ने कहा कि हम दोने में एज डिफरेंस बहुत ज़ादा है तुम्हें किसे बहुत अच्छे लड़के से शादी करनी चाहिए वो से कभी भी खुश नहीं रख पाएगा हम दोने बहुत अच्छा टाइम एक दुसरे के साथ स्पेरिन किया मैं इसे ज़ादा अब कंटिन्यू नहीं करना चाहता कैथरिन हर्ट हो गए वो गहती है मैंने कुछ बुरी चीज़ की है बाहर अचानक से जोसेफ ने नोटिस किया कि आग लग चुकिया उसके सारे अनिमल्स के घर को कैथरिन ने आग लगा दी थी उने बचाने की कोशिश करता है और इसमें कैथरिन का होच जल कर मर गया जोसेफ ने फूचा कि तुमने ऐसा किया क्यो कैथरिन कहती कि मुझे लगा था तुम उने बचा लोगे इसके बाद उसकी लाइफ से चली की अब जोसेफ डिसाइड करता है कि सब चीज़े छोड़ कर वो रोजली के पास जाएगा उसने अपना कॉइन कलेक्शन सेल कर दिया रोजली के साथ शादी करकर उसके साथ यो वर्ल देखना चाता था रोजली जोसेफ से कहती है कि मुझे पता था कि तुम उसे प्यार करते हो पर इतने साल में तुमें इग्नॉर करती रही जो भी जोसेफ ने किया यो उसे अपनी गलती भी लगती थी वो से कहती है कैतरिन के साथ तुमें कुछ भी कमिटमेंट नहीं करनी थी इसी वज़े से तुम उसके साथ थै जोसेफ कहता है कि शायद ऐसा हो सकता है पर मैं पूरी लाइफ तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ लाइफ में आगे के सारे एडवेंचर तुम्हारे साथ में देखना चाहता हूँ कैतरिन अभिया से चली गई तो रोजली को भी जादा प्रॉलम नहीं था वो भी जोसेफ के साथ ही रहना चाहती थी उसे माफ कर देती है हम देखते हैं जोसेफ हमेशा जीज जगा पर जाना चाहता था यह रोजली के साथ वहाँ पर गया है इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुईज लेकर आते रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नम्यू के साथ तब तके लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया